ज्यादा से ज्यादा ये मेरा क्या कर लेंगे भाई? नहीं नहीं बताइए क्या कर लेंगे? अरे हम तो फकीर आदमी हैं, झोला लेके चल पड़ेंगे जी।
मित्रों, एक लंबे अरसे से लेकर इंडियन पॉलिटिकल सिस्टम में एक गैर कानूनी प्रैक्टिस चल रही थी और वो गैर कानूनी प्रैक्टिस थी electoral bonds इशू करने की। मुख्तलिफ जो पार्टियां हैं वो electoral bonds इशू करती थी और उनके जो फाइनेंसर्स हैं वो उन electoral bonds को ख़रीदते थे। अब ज़ाहिर सी बात है ज़्यादातर बॉन्ड्स उन्हीं पार्टियों के बिकते थे जिनके पावर में आने की जो चांसेस थी वो ज़्यादा हुआ करती थी। अच्छा, इसको मैं इलीगल इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि इसमें ट्रांसपेरेंसी नहीं थी और आखिर में ये हुआ कि अचानक से अब ये जो मुद्दा है वो supreme court में गया और supreme court ऑफ India ने फैसला दिया कि electoral bonds का जो डेटा है वो कम से कम पब्लिक तो किया जाए ताकि लोगों को पता चले कि किस पार्टी को कौन सी कंपनियां चंदा देती हैं, सो कॉल्ड चंदा, और क्यों देती हैं चंदा, ये भी उनको पता चलना चाहिए। नाउ ये supreme court का फैसला क्यों आया है? मेरे ख्याल से ये कोई डीप स्टेट से मामलात BJP के कुछ ख़राब हुए हैं, इंडिया की डीप स्टेट से। वहाँ पर भी तो पावर सेंटर्स हैं ना। ये और बात है कि BJP के आने के बाद पावर सेंटर्स जो हैं वो ऊपर नीचे हो गए हैं और बहुत बड़ा जो पावर का शेयर है वो यहाँ पर चला गया है, BJP की तरफ चला गया है। तो कहीं ना कहीं इंटरनल जो वियर एंड टीयर है वो भी हमें नज़र आ रही है डीप स्टेट और BJP के लेवल पर। अब उसी तनाजुर में, इसी बैकग्राउंड में अचानक से supreme court का फैसला इलेक्शन से कुछ दिन पहले आया है और इसके अंदर जो डेटा रिवील किया गया, अभी पूरा डेटा नहीं आया, आज 16 मार्च है तो हो सकता है जब तक आप ये प्रोग्राम देख रहे हो तब तक फुल डेटा आ गया हो, क्योंकि आज फुल डेटा ने रिलीज़ होना है। लेकिन अभी तक जितनी डेटा रिलीज़ हुई है उसने पूरे इंडिया को चौंका के रख दिया है, क्योंकि उसके अंदर ऐसी ऐसी चीज़ें, ऐसे ऐसे फ्रॉड जाहिर हुए हैं BJP सरकार के जो कि कोई सोच भी नहीं सकता था। बहुत सारे इनके समर्थक ऐसे हैं जो कि खुद हैरान है, वो समझ रहे थे कि यहाँ पर तो ब्लैक मनी के ख़िलाफ़ एक जंग चल रही है BJP की, लेकिन सबसे बड़ी बेनिफिशरी वही निकली है ब्लैक मनी की। यानी ये पूरी की पूरी पार्टी उस डेटा के अनुसार ब्लैक मनी और इलीगल तरीकों से हासिल की गई मनी से चल रही होती है। अब ये मैं क्यों कह रहा हूँ, इसके लिए आपको ये एपिसोड एंड तक देखना पड़ेगा और क्रोनोलॉजी को समझना पड़ेगा। वो अमित शाह का एक मशहूर जुमला है ना, क्रोनोलॉजी को समझिए मित्रों। तो मैं भी आपको यही कहूँगा कि क्रोनोलॉजी समझिएगा कि गेम किस तरह से इंडियन पब्लिक के साथ खेली गई है BJP की जानिब से। कहानी शुरू होती है यहाँ से। बिजनेस स्टैंडर्ड की ये स्टोरी देखिए कि Supreme Court orders SBI to disclose full electoral bond data To Election Commission by 5 PM और मार्च 16। supreme court ने पहले स्टेट बैंक ऑफ इंडिया को कहा कि आप डेटा दे दें इनको, आ, ये जो Election commission है इंडिया का, जो कि वैसे हाईजैक हो चुका है तकरीबन, BJP के कंट्रोल में है, तो इनको इन्होंने बोला supreme court ने स्टेट बैंक को, स्टेट बैंक ने दे दिया Election commission को। अब Election commission supreme court के ऑर्डर के तहत पाबंद है इसको जारी करने के लिए, उन्होंने जारी किया, कुछ डेटा जारी किया जिससे भौचाल आ गया। डेटा में बताया गया, and I quote Business Standard, के BJP received more funds than the next six parties combined. The ruling party received 6060 crore in electoral bonds. जरा वॉल्यूम देखिए, 6060 करोड़ का जो पैसा है वो इनको मिला है। और उसके बाद अगली जो छह पार्टियां हैं उन सबको भी मिला लें तब भी BJP का शेयर ज्यादा बनता है। कहते हैं कि constituting 47% of the total donations, followed by TMC rupees 1609 crore, twelve percent है उनका, 12.6%, और फिर कांग्रेस पार्टी आती है तीसरे नंबर पर, सिर्फ 1421 करोड़ उनकी डोनेशन उनको मिली है, 11% डोनेशन उनको मिला है। तो सवाल ये पैदा होता है कि इतना ज़्यादा गैप क्यों है भाई? ये किन कंपनियों ने इनको पैसा दिया है और इतना ज़्यादा पैसा कैसे दे दिया है इनको? अब कैसे दे दिया में सारी गेम छुपी हुई है कि कैसे दिया है, दिया है या इन्होंने एक तरह से गन पॉइंट पे लिया है, ये सारा गेम है। आ, कहा यह जा रहा है कि इन्होंने धौंस धमकी धांधली के जरिए पैसा हथिया है, वसूली भाई वाला काम किया है। अब आप में से अगर किसी को नहीं पता कि ये वसूली भाई कौन है, तो मैं आपको पहले तो ये बता दूं कि मोदी साहब के ऊपर वसूली भाई का नाम मैंने नहीं लगाया, कांग्रेस पार्टी ने लगाया। ये ज़रा आप तस्वीर देखिए, ये उनके अपने कांग्रेस पार्टी के जो ऑफिशियल पेजेस हैं उनके ऊपर सर्कुलेट हो रही है, वो शेयर कर रहे हैं मोदी वसूली भाई है BJP का। अच्छा, वसूली भाई एक इंडिया की फिल्म है, मेरे ख्याल से गोलमाल नाम है उसका, उसके अंदर एक करेक्टर है बड़ा फनी किस्म का, और वो इसी तरह से फ़ोन करके लोगों को तंग करता है पैसों के लिए, मतलब भत्ता लेता है, भत्ता दीजिए और मंथली हफ्ता जो भी कह लें आप, तो वो उनको इस तरह तंग करके पैसा लेता है। मोदी साहब ने वसूली भाई वाला काम किया है, मोदी BJP का वसूली भाई है। और ये काम उन्होंने असल में स्टेट के ऑर्गन्स को यूज करते हुए, उनके ऊपर इल्जाम लग रहा है कि स्टेट के ऑर्गन्स को यूज करते हुए पैसा लिया है, यानी कि पहले जो accountability के institutions हैं इंडिया के अंदर, वो सर्टेन कंपनीज के ऊपर रेड करते हैं और रेड करने के बाद उनको धमकियां लगाते हैं, उनको तड़ियां लगाते हैं, और उस रेड के कुछ ही दिनों के बाद, तीन चार हफ्ता दस दिन दिनों के बाद, वही कंपनियां जिनके ऊपर रेड पड़ती है उनके साथ साजबाज हो जाती है, डील हो जाती है BJP वालों की, और वो कंपनियां फिर BJP के electoral bonds खरीद के इनको पैसे देती हैं।
पहले गुमनाम था ना, नाम नहीं आता था किसने पैसे दिए। ये तो supreme court के ऑर्डर के बाद पता चला ये सारा कुछ कि इस तरह का गोरख धंधा चल रहा होता है। तो पहले स्टेट के institutions को उन कंपनियों की तरफ भेजा जाता है, वो रिकॉर्ड सीज करते हैं, जुर्माने आयद करने की धमकियां देते हैं और फिर आखिर में डील इस पे सेट होती है कि इतने पैसे BJP को दो और अपनी जान छुड़वा लो। यानी कि मामला कुछ यूं हुआ होगा। अगर आपने अंदाज़ा लगाना हो कि वसूली भाई फ़ोन करके किस तरह से डील करते होंगे कंपनियों के साथ, तो उसके लिए ज़रा ये क्लिप देख लीजिए। कुछ यही सीन कंपनियों के साथ और BJP के वसूली भाई के साथ हो रहा होगा वहाँ पे।
नंबर बोल उसका।
Nine eight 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 two two two.
हाँ। बस दस नंबर हो गया।
नहीं, अभी तो तीन ही हुए, पूरा सुन लो। नाइन मुझे
और घुंगरू सेठ, कैसा चल रहा है धंधा पानी?
अरे वसूली बोल रहा हूँ, तेरा बाप। काम को ना बीच से मेरा पैसा लेके आ वरना।
बिना भेजे की खोपड़ी।
साले लुच्चे टुच्चे बाजारू मोहल्ले के गुच्छे।
अबे ओ दिवाली की फुलझड़ी जला डालूंगा अभी। जानता है ना तू किससे बात कर रहा है?
हाँ पता है, पता है, सैकड़ों बाप की एक इकलौती औलाद से बात कर रहा हूँ।
अबे ओ शाने, पागल हो गया क्या तू? लगता है तेरा गेम बजाना ही पड़ेगा।
इतनी गोलियां मारूंगा, इतनी गोलियां मारूंगा कि आत्मा भी कंफ्यूज हो जाएगी किधर से निकलूं। अबे तू आता है कि मैं आऊं?
अच्छा, अब देखें, तीस डोनर्स जो BJP के ऐसे हैं, तीस डोनर्स, उनमें से चौदह वो थे, वो कंपनियां थीं जिनके ऊपर ED,CBI, ये जिनके बारे में मैं कहता रहता हूँ ये BJP के टूल्स हैं। अब ये सिर्फ वो हैं जिनको इस्तेमाल करके BJP सियासत को कंट्रोल कर रही है और इंडिया के कॉरपोरेट सिस्टम को कंट्रोल कर रही है। ED,CBI और IT officials, ये इन चौदह कंपनी, तीस में से चौदह डोनर्स के पास ये गए थे। इन्होंने रेड मारी और रेड मारने के बाद मामला जो है वो सेटल हो गया और सेटल यूं हुआ कि इन कंपनियों ने BJP को पैसे देकर जान छुड़ाई। ब्लैक मनी BJP की तरफ चला गया। ब्लैक मनी क्यों है, इस पे भी अभी थोड़ी देर में आता हूं। मिसाल देता हूं कौन कौन सी कंपनियां हैं। एक future gaming and hotel services है। अब इस कंपनी ने BJP को एक हज़ार तीन सौ अड़सठ करोड़ रुपए दिए, 1368 करोड़ रुपीस। 27 अक्टूबर 2020 को इन्होंने ये पैसा BJP को दिया। और आपको ये जानकर हैरत होगी कि इसी साल ये जो इन्फोर्समेंट डिपार्टमेंट है, ED, जो कि गवर्नमेंट का accountability का इदारा है, इन्होंने इस कंपनी के 409 करोड़ रुपए के असासे जब्त कर लिए थे, एसेट्स जब्त कर लिए थे और उनके ऊपर मनी लॉन्ड्रिंग का केस उन्होंने लगा दिया था, ट्रेलर दिखाया था। असल में 409 करोड़ रुपयों के एसेट्स इनके अटैच करने के बाद इनको मैसेज दिया गया कि पैसे निकालो, वसूली भाई को पैसे दो, वरना तुम्हारे सारे के सारे जो एसेट्स हैं वो भी अटैच हो सकते हैं। मनी लॉन्ड्रिंग का कैसे इतना बड़ा होता है? बहुत बड़ा होता है। इंटरनेशनल लेवल पर भी वो कंपनी धबड़दूस हो सकती है, मतलब कहीं पर भी उस कंपनी को दोबारा उठने का मौका ही नहीं मिल सकता। मनी लॉन्ड्रिंग के इन दिनों जो लॉज हैं दुनिया भर में इंतहाई सख्त है, बल्कि इनकी तो ज़मानत होना भी बहुत ज़्यादा मुश्किल होती है ऑफिशियल्स की। तो बेचारों को ये डंडा दिखा के तो उनसे इतने ज़्यादा पैसे BJP ने हथिया लिए, एक हज़ार तीन सौ अड़सठ करोड़। उसके बाद दूसरी कंपनी है Megha engineering and infrastructure limited. अक्टूबर 2019 में इंडिया के income tax department ने इन बेचारों के बहुत सारे ऑफिसेज के ऊपर जो है वो रेड किया। और वहाँ पे ये होता है कि हैदराबाद में किया और मुख्तलिफ जो इलाके हैं इंडिया के, साउथ इंडिया, साउथ इंडियन कंपनी है बेसिकली, इसका जो मालिक है गालिबन कृष्णा रेड्डी नाम है उसका, वो साउथ इंडियन है। तो उनके मुख्तलिफ ऑफिस पे इन्होंने रेड किया। अब इस रेड के बाद अचानक से कृष्णा रेड्डी साहब के दिल में BJP के लिए मोहब्बत जाग जाती है। मित्रों, मोहब्बत की बात है सारी की सारी, विश्व गुरु के लिए मोहब्बत, वसूली भाई के लिए, BJP के वसूली भाई के मोहब्बत में रेड्डी साहब ने पता है कितने पैसे दिए इस रेड के बाद, इनके साथ डीलिंग हो गई ना बाद में, नौ सौ छियासठ करोड़ रुपए। वुड you believe that? नौ सौ छियासठ करोड़ रुपए दे दिए रेड्डी ने इनको इस रेड के बाद। उनको बताया होगा कि तुम्हारे इतने पैसे हैं, तुम्हारी इतनी ब्लैक मनी है, पैसे दे रहे हो तो ठीक है, वरना फिर तुम्हारी मेघा इंजीनियरिंग एंड इंफ्रास्ट्रक्चर का जो फ्यूचर है वो बड़ा डार्क है। तो उसने भी पैसे दे के जान छुड़ाई। उसके बाद वसूली भाई का फ़ोन जाता है वेदांता लिमिटेड के पास। अब वेदांता लिमिटेड जो है आ, इन बेचारों के पास रेड होती है ED वालों की, बदनाम ज़माना इंडिया की accountability इदारा जो कि BJP की बी टीम के तौर पर इस्तेमाल होता रहा है। इन्होंने रेड की अगस्त 2022 में इस कंपनी के ऊपर, और इसके बाद इस ग्रुप ने भी 400 करोड़ रुपए BJP को दिए। रेड करने के बाद सेटलमेंट इस तरह से हुई इनकी कि आप BJP को पैसे देंगे तो जान छूटेगी आपकी, तो इनकी जान छूट गई। इसके बाद वसूली भाई फोन करता है हल्दिया एनर्जी लिमिटेड को, ये भी बड़ी कंपनी है वहां की इंडिया की, और इस फर्म ने BJP को 377 करोड़ रुपए दिए। 370, ऐसा है, यानी वसूली भाई के लिए पैसा बनाना कोई मुश्किल नहीं है। मतलब वो कहता है हम तो फकीर आदमी है जी, झोला उठा के चल पड़ेंगे, लेकिन फकीर आदमी के लिए पैसा बनाना देखें कितना आसान काम है। एक फ़ोन जाता है, एक रेड होती है और करोड़ों रुपए का जो दरवाजे हैं ना, खजानों के मुंह खोल देती हैं कंपनियां इनके लिए। 377 करोड़ हल्दिया एनर्जी लिमिटेड ने इनको दिए। और मज़े की बात देखिए कि इनके पीछे CBI वालों को लगा दिया था मार्च 2020 में। CBI वाले इनके पीछे पड़े, इनको डराया धमकाया, इनके ऊपर मुख्तलिफ केसेस बनाने की धमकियां दी, और फिर इन्होंने 377 करोड़ रुपए BJP को देकर अपनी जान छुड़ाने की कोशिश की। इसके बाद वसूली भाई फ़ोन करते हैं यशोदा सुपर स्पेशलिटी हॉस्पिटल वालों को, बहुत बड़ी ये भी एक कंपनी है वहाँ पर। तो इनके बहुत सारे हॉस्पिटल्स हैं असल में, इनके ऊपर income tax को लगा दिया आ, ये जो BJP सरकार ने, वसूली भाई ने, I should say वसूली भाई ने इनके पीछे लगा दिया income tax वालों के। और income tax वाले इनको दिसंबर 2020 से लेकर तंग करते रहे और आखिर में बात आके टूटी एक सौ बासठ करोड़ रुपए के भत्ते पे। इन्होंने भत्ता देकर, इन्होंने चंदा देकर BJP को जान छुड़ाई। अक्टूबर 2021 में इन्होंने इतनी बड़ी रकम BJP के हवाले की। इसके बाद वसूली भाई डीएलएफ कमर्शियल वालों को फ़ोन करते हैं, डीएलएफ कमर्शियल डेवलपर्स लिमिटेड, और कहते हैं कि मुझे पैसे दो, मुझे पैसे चाहिए। इन्होंने जनाब टाल मटोल से बेचारों ने काम लेने की कोशिश की कि महाराज हमारे यहाँ इतने ज़्यादा लोग काम करते हैं, आप अगर हमारी कंपनी बंद करेंगे तो हम कहाँ जाएंगे। ED को पीछे लगा दिया वसूली भाई ने। ED वालों को बोला कि ये जो डीएलएफ वाले हैं ये बड़ी गड़बड़ कर रहे हैं, हमें इनसे पैसे निकाल के दो। और 2019 में इनको पहले CBI तंग करता है और इनको कहता है CBI तो बड़ी इरेगुलरिटीज़ है, आपने कैसे ये ज़मीन अलोकेट की, वो कैसे की, ये कैसे आपका फला प्रोजेक्ट में घपला, इसमें इसमें इसमें। और फिर उसके बाद ये जब नहीं मान रहे थे तो बेचारों के ऊपर एक मरतबा फिर से ED को इनके ऊपर छोड़ दिया गया। नवंबर 2023 में ED इनके पीछे लगता है और गुरुग्राम का इनका जो ऑफिस है उसमें रेड करते हैं। स्पेशल 26 फिल्म देखी आपने, अक्षय कुमार की और अनुपम खेर की, कुछ वही हिसाब होता है, इनके पीछे स्पेशल 26 लगा देते हैं ED वाले। तो वो जाते हैं, इनको तंग करते हैं और इन्होंने भी आखिर में 130 करोड़ देकर जान छुड़ाई, क्योंकि इनके पीछे लगा दिया था BJP ने। फिर जिंदाल, नवाज शरीफ का दोस्त, पाकिस्तान के फॉर्मर जो प्रधानमंत्री हैं नवाज शरीफ के बारे में कहा जाता है, मुल्क में पाकिस्तान में मशहूर है इनके लिए कि जिंदाल के साथ इनकी बिजनेस पार्टनरशिप है। जिंदाल स्टील वालों के साथ BJP सरकार ने ये किया कि अप्रैल 2022 में इनके पीछे ED को लगा देते हैं और वो इन, इनको तंग करते हैं कि आपने जनाब फॉरेन एक्सचेंज रेगुलेशंस की वायलेशंस की हैं, ये क्या किया है आपने, आपको तो हम जो है ना जुर्माना आयद करेंगे, आपकी कंपनी को उठा पटक करेंगे, सारा कुछ करेंगे। 123 करोड़ देकर जान छुड़ाई BJP को, इन्होंने भी पैसे दिए। उसके बाद Chennai Greenwood private limited company है, उन्होंने भी इनको आ, पैसे दिए, 105 करोड़ रुपए दिए। फिर डॉक्टर रेड्डीज लेबोरेटरीज हैं, इनके पीछे income tax को लगा दिया और इन्होंने भी 80 करोड़ देकर जान छुड़ाई। और फिर IFB agro limited है, इनको भी कहा गया कि आपने टैक्स में चोरी की है और 2023 में चालीस करोड़ रुपए इन्होंने भी दे दिए BJP वालों को। और फिर 92 करोड़ की एक और फिगर आ रही है, वो भी इन्होंने दिए BJP को। ऐसा ऐसा आसानी के साथ माल बनाते रहे फकीर आदमी, झोला उठा के चल पड़ेंगे जी। याद है ना आपको डायलॉग मोदी साहब का, वसूली भाई का? तो वसूली भाई ऐसे डरा धमका के और लोगों को तंग करके पैसे इकट्ठे करते रहे अपनी कंपनी के लिए। उसके बाद देवी एस लेबोरेटरी वालों ने 55 करोड़ दिए, इसी तरह से उनके पीछे भी उन्होंने income tax को लगा दिया। फिर income tax वालों ने एनसीसी लिमिटेड वालों से भी 60 करोड़ रुपए बटोरे BJP के लिए। फिर यूनाइटेड फास्फोरस इंडिया लिमिटेड है, उनके पीछे भी income tax लगा दिया मोदी ने। 2020 में इनके पीछे लगाया 50 करोड़, इनसे भी छीने। फिर अरोबिंदु फार्मा वाले हैं, उनके पीछे ED को लगा दिया। ED ने भी बड़ा माल बनाया है BJP के लिए। ED के डायरेक्टर को मेरे ख्याल से भारत रत्ना मिलना चाहिए। वसूली भाई की खिदमत जितनी ED ने की है, किसी और सरकारी इदारे ने नहीं की। तो इनको आ, इनको भी जो है वो अच्छा खासा क्रेडिट जाता है BJP का माल बढ़ाने के लिए, बैंक अकाउंट बढ़ाने के लिए। तो 6000 करोड़ मित्रों कोई जोक नहीं है। 6000 करोड़ से ज़्यादा फ़कीर आदमी ने जनरेट किया अपनी पार्टी के लिए। अच्छा, बात यहाँ तक सिर्फ ख़त्म नहीं होती। जिन कंपनियों को डरा धमका के पैसे लिए जाते रहे, बाद में उन्हीं कंपनियों को सरकारी ठेके भी दिए जाते रहे। जो इनके साथ कोऑपरेट करता रहा उनको इलीगल तरीकों से ठेके भी देते रहे वसूली भाई। और इनका ठेका देने का स्टाइल पता है क्या था? ये ज़रा क्लिप देखिए, ऐसे मतलब इस तरह से ठेके देते रहे ये मुख्तलिफ कंपनियों को।
पास ही एक बंगलो खाली है जिसका रेट पल पल बढ़ता जा रहा है। तीन करोड़।
कि, कितना जी?
तीन करोड़ दस लाख।
अयो दो सेकंड में दस लाख?
अरे बोला ना, पल पल बढ़ रहा है।
तो डन करता थे डील।
देख रहे हैं, मतलब वो ये कहते थे कि हमें इतने पैसे दें तो आपको ये ठेका देंगे। इस तरह भी माल बनाया है इन्होंने। मिसाल के तौर पर देखिए, मेघा इंजीनियरिंग एंड इंफ्रा, इन्होंने काफ़ी सारा पैसा इनको डोनेट किया। मुख्तलिफ वक्तों पे ये डोनेट करते रहे, जैसे जैसे BJP को पैसा चाहिए था तो इन्होंने लेते रहे ये मेगा इंजीनियरिंग वालों से। अब इन्होंने अप्रैल 2023 में BJP सरकार को 140 करोड़ डोनेट किए थे मेघा वालों ने। और 140 करोड़, वैसे इन्होंने 800 करोड़ इन्होंने मुख्तलिफ वक्तों में BJP को दिए, 800 करोड़ की डोनेशन। उसमें से अप्रैल 2023 में 140 करोड़ दिए और एक महीने के बाद ही, एक महीने के बाद ही मई में, मई 2023 में, अप्रैल में 140 करोड़ BJP को देते हैं और मई में BJP इनको 14,400 करोड़ का एक प्रोजेक्ट देती है। थेनी बोरीवाली ट्विन टनल प्रोजेक्ट 14,400 करोड़ का इनाम के तौर पर वसूली भाई बांट देते हैं। कहते हैं मेरे मित्र ने दिल खुश कर दिया, 140 करोड़ चाहिए थे, पूरे 140 हमें इन्होंने गिन गिन कर दिए हैं। तो इसीलिए 14,400 करोड़ का प्रोजेक्ट इनका वसूली भाई ने बेच दिया जी, प्रोजेक्ट ही बेच दिया इनको। उसके बाद जिंदाल, जिंदाल वालों को इन्होंने तंग किया, जिंदाल वालों ने भी अच्छा खासा इनको पैसा दिया, अभी थोड़ी देर पहले आपको बताया। अब होता यह है कि 7 अक्टूबर को जिंदाल वाले इनको 25 करोड़ देते हैं, 7 अक्टूबर 2022 को। क्रोनोलॉजी को समझिएगा मित्रों, बड़ी इंटरेस्टिंग बात बता रहा हूं आपको। 7 अक्टूबर 2022 को इनको जनाब जिंदाल जो है 25 करोड़ देता है और तीन दिन के बाद, मात्र तीन दिन के बाद वसूली भाई ने इनको गेयर पालमा, वो जो कोल माइन का प्रोजेक्ट है, वो इनको 10 अक्टूबर को दे दिया, मात्र तीन दिन के बाद। यानी तीन दिन पहले इनको जिंदाल वालों ने पैसे दे के याद दिलाया कि सर जी कॉन्ट्रैक्ट का कुछ करिए प्लीज़। उनका कोई मसला नहीं, पार्टी को ज़रा आप पैसे देते हैं आपको कॉन्ट्रैक्ट दे देते हैं, कॉन्ट्रैक्ट दे दिया ऐसे।
उठा के दे दिया। उसके बाद जनाब ब्लैक मनी भी, पैसा हलाल हो हराम हो कोई मसला नहीं। एक कंपनी है क्विक सप्लाई चेन लिमिटेड। अब क्विक सप्लाई चेन लिमिटेड का पूरा का पूरा शेयर कैपिटल ही 130 करोड़ का है, सिर्फ कंपनी का शेयर कैपिटल है ही 130 करोड़ का, लेकिन डोनेशन कितने की दे रहे हैं? 410 करोड़ रुपए। 410 करोड़ मतलब कंपनी का शेयर कैपिटल ही 130 करोड़ का है, लेकिन डोनेशन 410 करोड़ रुपए। ये हो रहा है, यानी पैसा सफेद हो काला धन हो डजेंट मैटर, आना चाहिए बस। हमें पैसे दें, उसके बाद जो मर्जी करें, वी डोंट केयर, हमें सिर्फ पैसों से मतलब है। तो वसूली भाई ने बहुत बड़े खांचे मारे हैं और ये खांचे अचानक से इलेक्शन से पहले पूरे इंडिया के सामने आ गए हैं और उन लोगों के मुंह पे जन्नाटेदार चमाट की तरह पड़े हैं जो ये कहते थे कि BJP तो काले धन से लड़ती है, BJP तो भ्रष्टाचार के खिलाफ है, करप्शन के खिलाफ है। ये पड़ी आपकी करप्शन और ये पड़ी आपकी BJP.
ज्यादा से ज्यादा ये मेरा क्या कर लेंगे भाई? नहीं नहीं बताइए क्या कर लेंगे? अरे हम तो फकीर आदमी हैं, झोला लेके चल पड़ेंगे जी।